नमस्कार, Education Plus Academy पर आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग साधारण ब्याज के चैप्टर को सॉल्व करेंगे। बाकी के नौ चैप्टर हम लोगों ने Lucent guide से सॉल्व कर चुके हैं और जिनको भी पिछले किसी चैप्टर में दिक्कत हो तो वो उन वीडियो को जा कर के देख सकते हैं। आज हम लोग साधारण ब्याज के बारे में पढ़ेंगे। Lucent guide से हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं तथा इसके कॉन्सेप्ट भी दे रहे हैं। साधारण ब्याज में मुख्य रूप से हम लोगों को ब्याज के रूप में ब्याज जानना होगा। जब हम किसी से कर्ज लेते हैं या किसी को देते हैं, ठीक है, तो कर्ज लेते हैं या फिर किसी को देते हैं तो हमें क्या करता है, वो कुछ ज़्यादा राशि लौटा करके देता है, जिसी को उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ब्याज। जैसे मान लेते हैं कि हमने उसको सौ रुपये का कर्ज दिया, ठीक है, उसने एक साल बाद हमको दस रुपया ज़्यादा लौटाया, टोटल लौटाया कितना, एक सौ दस रुपया। सौ रुपये का कर्ज दिया, तो जो भी हम लोग कर्ज लेंगे या जो भी कर्ज देंगे वो हमारा क्या कहलाता है, मूलधन। जो हम लोगों को वो अतिरिक्त धन देता है वो कहलाता है ब्याज, ठीक है। और जो टोटल रकम देता है ना, मूलधन और ब्याज मिला करके, उसको हम लोग बोलते हैं क्या, मिश्रधन। तो यानी कि मिश्रधन का एक फॉर्मूला हम लोग को यहाँ से ऐसे निकल करके आ गया कि मिश्रधन बराबर हो जाएगा मूलधन प्लस ब्याज। ये हो जाएगा किसका फॉर्मूला, मिश्रधन का। तो मिश्रधन बराबर हो जाएगा मूलधन प्लस ब्याज। तो जनरली हम लोग इसमें ब्याज निकालना जानेंगे, ठीक है। जैसे इसमें कुछ और टर्म, मूलधन क्या है, जो कर्ज लेते हैं या किसी को देते हैं वो हमारा मूलधन कहलाएगा। ब्याज क्या कहलाएगा, जो अतिरिक्त राशि हम लोगों को मिलेगा या जो देना पड़ेगा उसको ब्याज कहेंगे। मिश्रधन क्या कहलाएगा, यानी कि मूलधन तो हम लोग उसको देंगे ही देंगे और साथ ही जो उसका ब्याज होगा, जो अतिरिक्त धन होगा वो भी हम लोग देंगे मिला करके, तो उसको हम लोग बोलेंगे मिश्रधन। तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, मिश्रधन। इसलिए मिश्रधन का फॉर्मूला हो जाएगा मूलधन प्लस ब्याज। मिश्रधन का फॉर्मूला हो जाएगा मूलधन प्लस ब्याज। यहाँ से अगर हम लोग ब्याज का फॉर्मूला निकालना चाहे तो मूलधन को इधर ले आइए, यानी कि मिश्रधन माइनस ये मूलधन हो जाएगा, तो मिश्रधन माइनस मूलधन बराबर क्या हो जाएगा, ब्याज हो जाएगा, ठीक है। तो अगर हम लोग को मिश्रधन दिया रहेगा, मूलधन दिया रहेगा, तो हम लोग ब्याज आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। मिश्रधन और मूलधन दिया रहेगा तो ब्याज हम लोग निकाल सकते हैं। अब यहाँ से हम लोगों को कुछ टर्म पे ध्यान देना है, जैसे मूलधन के बारे में हम लोगों ने जान लिया। अब हम लोग समय के बारे में जानते हैं। आखिर ये समय क्या होता है, है ना। अंग्रेजी में इसको हम लोग क्या बोलते हैं? टाइम बोलते हैं। अंग्रेजी में इसको हम लोग टाइम बोलते हैं। तो समय होता है जैसे हम जब भी हम किसी से ब्याज लेते हैं, जैसे सौ रुपये का ब्याज, सौ रुपये हम लोगों ने किसी से लिया मूलधन के रूप में, कह रहे हैं उसको कि ये बोल रहा है कि दस परसेंट का हम ब्याज लेंगे, तो दस परसेंट का ब्याज मतलब दस रुपये सैकड़, यानी सौ रुपया में दस रुपया हम लेंगे। अगर दो सौ रुपया लेंगे तो दो सौ रुपया का दस परसेंट है ना, बीस रुपया हम लोगों से वो ब्याज के रूप में लेगा। तो इसको हम लोग बोलते हैं दर। इसको क्या बोलते हैं? दर। और कितने समय के लिए लेंगे, कितना दिन बाद चुकाओगे, तो दो साल बाद चुकाएंगे, तीन साल बाद चुकाएंगे। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, टाइम हो जाएगा। यानी जितने दिन के लिए हम लोग लेंगे ब्याज को, वो हमारा क्या कहलाएगा, टाइम कहलाएगा, समय कहलाएगा। ठीक है, दर हो गया कि सैकड़े दस रुपये या बीस रुपये सैकड़ लेंगे, दस प्रतिशत या बीस प्रतिशत हम लोग ब्याज दर के रूप में लेंगे। ठीक है, तो ब्याज हम लोगों ने जान लिया, मूलधन जान लिया, समय जान लिया और दर जान लिए। ठीक है, अब हम लोगों को इसके कुछ महत्वपूर्ण फॉर्मूले हैं Simple interest का, यानी साधारण ब्याज का एक इम्पोर्टेंट फार्मूला हमारे पास मौजूद है। क्या फार्मूला है इसका? मूलधन गुने समय गुने दर बटा सौ। मूलधन गुने समय गुने दर बटा सौ, ये है मूलधन का साधारण ब्याज का फॉर्मूला। ये किसका फॉर्मूला है? साधारण ब्याज का। ये हमारा एक फॉर्मूला है, बाकी जितने भी फॉर्मूले हैं हम लोग इसी से निकाल सकते हैं। जैसे देखिए ये ब्याज है ना, तो ब्याज गुने सौ कर दीजिए, ब्याज गुने सौ बराबर हो जाएगा मूलधन गुने समय गुने दर। अब जिसका भी फॉर्मूला निकालना, मूलधन का निकालना है तो समय दर बटा में आ जाएगा, अगर समय का निकालना रहेगा तो मूलधन और दर बटा में आ जाएगा। जैसे यहाँ से देखिए हम निकाल लेते हैं कि मूलधन अगर हम लोगों को निकालना रहेगा तो कैसे हम लोग निकालेंगे। ठीक है, मूलधन निकालना रहेगा तो कैसे निकालेंगे, तो ये ब्याज गुने सौ, ब्याज गुने सौ और बटा में ब्याज गुने सौ और बटा में क्या, तो मूलधन तो इधर ही रहेगा, समय और दर नीचे बटा में चला जाएगा, समय गुने दर। ये हो गया किसका फॉर्मूला, मूलधन का। किसका हो गया, मूलधन का। तो मूलधन का फॉर्मूला ब्याज गुने सौ बटा समय गुने दर, ब्याज गुने सौ बटा समय गुने दर। और भी फॉर्मूले हम लोग यहाँ से निकाल सकते हैं, ठीक है। जैसे अगर मूलधन का नहीं निकालना है, समय का निकालना है, तो समय का भी फॉर्मूला बिल्कुल सेम रहेगा, बिल्कुल क्या रहेगा, सेम। ये देखिए ब्याज गुने सौ तो ब्याज गुने सौ रहना ही रहना है, ब्याज गुने सौ बटा, तो समय का निकालना है ना, तो मूलधन गुने दर नीचे चला आएगा, मूलधन गुने दर ये कहाँ चला आएगा, नीचे। अगर हम लोगों को यहाँ से निकालना रहता किसका फॉर्मूला, अगर हम लोगों को यहाँ से निकालना रहता दर का, किसका निकालना रहता, दर का, तो दर का निकालना है तो फिर वही काम, ब्याज गुने सौ, ब्याज गुने सौ। देखिए ब्याज गुने सौ का तो ब्याज गुने सौ ही रहेगा, और बटा में क्या आएगा हमारा, तो दर को छोड़ दीजिए, मूलधन गुने समय आ जाएगा, बटा में आ जाएगा मूलधन गुने समय, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग फॉर्मूले को निकाल सकते हैं। तो सबका फॉर्मूला हम लोगों ने निकाल दिया। जैसे मिश्रधन का फॉर्मूला, मिश्रधन में क्या मूलधन और ब्याज ऐड कर देंगे। अगर हम लोगों को ब्याज निकालना है, देखिए ये ब्याज है ना, तो ब्याज निकालना है तो ये मूलधन को इधर ले आएंगे तो माइनस में हो जाए, मिश्रधन माइनस मूलधन। समय, समय क्या होता है हमारे पास, तो समय जितने टाइम के लिए, जितने दिन के लिए हम लोग क्या करते हैं कि राशि लेते हैं वो हमारा समय कहलाता है। साधारण ब्याज का फॉर्मूला मूलधन गुने समय गुने दर और बटा में सौ। अगर हम लोग इसको इस रूप में देखें तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, दोनों तरफ तिरछा तिरछी गुना कर देंगे तो साधारण ब्याज गुने सौ हो गया और इधर से बच गया मूलधन गुने समय गुने दर। अब यहीं से बारी बारी से हम लोग क्या करेंगे, तीनों फॉर्मूले को इसके निकाल सकते हैं। मूलधन निकालना है, समय निकालना है, दर निकालना है, तो इस तरह से आप फॉर्मूला निकालना भी समझ गए होंगे। अब हम लोग एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन, पाँच सौ रुपये पर आठ परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से चार वर्ष का साधारण ब्याज क्या है। देखिए पाँच सौ रुपया मूलधन हो जाएगा, आठ परसेंट दर हो जाएगा और चार वर्ष समय हो जाएगा। तो साधारण ब्याज का फॉर्मूला तो हम लोगों को पता ही है, अभी हमने बताया था। साधारण ब्याज का फॉर्मूला होता है मूलधन गुने समय गुने दर बटा सौ, है ना, मूलधन गुने समय गुने दर बटा सौ, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन है साधारण ब्याज बराबर ब्याज बराबर होता है मूलधन गुने समय गुने दर और बटा में सौ। अब यहाँ से मूलधन कितना है? पाँच सौ रुपया। समय कितना है? चार वर्ष। मूलधन है पाँच सौ, समय है चार वर्ष और दर है आठ परसेंट और बटा में क्या? सौ। एक जी, दो जीरो से ये दो जीरो खत्म हो जाएगा, यानी कि पाँच चौके बीस और बीस अठी एक सौ साठ, तो एक सौ साठ रुपया उसका क्या हो जाएगा? साधारण ब्याज हो जाएगा। ठीक है, दूसरा नंबर क्वेश्चन, दूसरा नंबर क्वेश्चन भी बिल्कुल इसी तरह से है। एक हजार रुपये का बीस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा? मूलधन कितना हो गया? मूलधन हो गया एक हजार रुपया, बीस परसेंट वार्षिक दर से, तो दर कितना हो जाएगा? बीस परसेंट, और समय कितना हो जाएगा? तीन वर्ष, और बटा में क्या कर देंगे हम लोग? सौ कर देंगे। डबल जीरो से ये डबल जीरो खत्म हो जाएगा। अभी तीनों को गुना कर लेंगे, बीस तिहाई साठ, साठ में दस से करेंगे तो छः सौ रुपया, छः सौ रुपया क्या हो जाएगा उसका? साधारण ब्याज हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, तीन नंबर जो क्वेश्चन है, अठारह सौ पर दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से दस वर्ष का साधारण ब्याज, अठारह सौ मूलधन, दस परसेंट दर हो जाएगा और दस वर्ष का समय भी हो जाएगा। ठीक है, तो अठारह सौ रुपया हो जाएगा मूलधन, तो मूलधन गुने समय, मूलधन गुने समय कितना हो जाएगा? दस, और ये भी क्या हो जाएगा? दस, और बटा में क्या आ जाएगा? सौ। दो जीरो से ये दो जीरो खत्म, यानी कि अठारह सौ रुपया उसका क्या हो जाएगा? ब्याज हो जाएगा। ये था क्वेश्चन नंबर तीन। ठीक है, अब हम लोग पहुंचते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार, चौथा क्वेश्चन है, पाँच हज़ार की राशि आठ परसेंट की दर से तीन वर्ष के लिए साधारण ब्याज कितना होगा? तो बन जाना चाहिए, पाँच हज़ार रुपया है, आठ परसेंट है और समय है तीन वर्ष, तो साधारण ब्याज निकालना है। पांचवा क्वेश्चन देखिए, छः परसेंट प्रति वर्ष ब्याज की दर से आठ वर्षों में पचहत्तर सौ रुपये का साधारण ब्याज कितना होगा? तो हम लोग पाँच नंबर क्वेश्चन देखते हैं, चार नंबर तो आप खुद बना लेंगे। छः परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से आठ वर्षों में पचहत्तर सौ का साधारण ब्याज, तो आठ वर्ष में पचहत्तर सौ, पचहत्तर सौ का साधारण ब्याज छः परसेंट की दर से कितने साल में? आठ साल में, और बटा में कितना हो जाएगा? सौ। ये डबल जीरो से ये डबल जीरो खत्म हो जाएगा। अब हम लोग गुना कर लेंगे, पचहत्तर गुने छः और गुना में आठ, छः पचे तीस और छः सते बयालीस और तीन पैंतालीस गुना में आठ, तो जीरो हो जाएगा, आठ पचे चालीस हो जाएगा और आठ चौके बत्तीस, बत्तीस और चार छत्तीस, यानी कि इसका हो जाएगा छत्तीस सौ रुपया। ठीक है, तो हम लोग आज के वीडियो में इतने ही प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, बाकी के जो प्रश्न हैं वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे शेयर कीजिए। Thank you.